को मारीग बात करने वाने हैं रडॉक्स विदियो में हम देखें कि देख क्रस्ट है कि यह होता है यह तो यह जिस रियक्षिन में रियक्षिन और ओक्षिडेशन या क्षिंड दोनुव क्ळाइब होता है यानिक यह समझते हैं और इसा दिखाई दीघ्जन जो रहा है वह वह रहा है दिञाए तो कैलिशियम औक्साइड यहां औक्सीजन क्या हो रहा है जब किसी रियक्षिजन एड होता है तो उसको ऑक्सीडेशन कहते हैं दूसरी चीज लॉस ऑफ इलक्ट्रॉन अगर हमें दिखाए ते रहा हमान देजे हमारे पास जिंक है जैड एन और जैड एन के बदले में हम रि है रोजन लॉस ऑफ रोजन का क्या मतलब हों कि है रोजन निकल जाए अब यहां पर देखिए यहां तीन दो पाँच एक छे हैड रोजन है और यहां पर तीन एक चार है यानि दो हाइड रोज़न क्या हो इस रियक्षिन में यह इससे यह कर्णोर्ट होने हो दो यह है आजैसे यहां यहां से यहां में दो है दो हट एड होगा तो यह क्या है क्योंग क्यों एडीशन ऑफ हाइडरोजन हुआ है गेन उफ एलेक्ट्टॉन पहले इस इलेक्ट्रोन आ गया है जैद आ गया घ्यों ज्यादा लास्ट लॉस ऑफ ऑक्सीजन अगर ऑक्सीजन लॉस होता है यहां पर देख रहे हैं कि इस ऑक्सीजन को रिमूफ कर दिया गया यहां से लॉस ऑफ ऑक्सीजन होगा तो यह भी क्या वजाएगा रिडॉक्स लेकिन जो ऑक्सीजन को दे रहा है वह हमेशा और यही समस्ते हैं इस का बतला है जैसे इस रियक्शन को ध्यान से लेखते हैं यहां C, U, O, copper oxide convert हो गया copper में, यहांनि oxygen का loss, loss of oxygen यहां पर देखिए, reduction, तो यह क्या है, reduction, निकिल same way में देखिए, यहां H2, यहां H2 से क्या बन गया, H2O, यहांनि gain of oxygen, यहां gain 1 oxygen में, जब gain हो रहा है, oxygen का gain होना, यह देखिए, addition of oxygen, oxidation, तो यहां क्या हो गया, oxidation, reaction, एक ही reaction में reduction भी है, oxidation, तो यह कैसा reaction हो गया, redox reaction, अब यह वाला, जो compound है, यह oxygen को दे रहा है, तो यह हो जाएगा, oxidizing agent, oxidizing agent, और यह इसने लिया है, इसने लिया तब यह, तो यह क्या हो जाएगा, reducing agent, जो oxidizing होगा, हमेशा left hand side पर होता है, राइट hand side पर हम कभी भी oxygen को नहीं दिखाते है, next reaction देखते है, F3O4, 4H23FE, यहाँ oxygen ज्यादा था, यहाँ से oxygen कम होगी, loss of oxygen, loss of oxygen मतला, reduction, और यहाँ H2 से H2O बन गया, यानि, oxidation, यानि hydrogen, इसमें hydrogen, oxygen, और यह क्या होगा, oxidation, अब देखो, यह oxygen दे रहा है, यह होगा, oxidizing agent, और यह oxygen को लिया है, तो यह होगा, reducing agent, अगरा देखते हैं, CH4, 2O2, अब यहाँ देखो, CH4 से यह CO2 हो रहा है, यानि, carbon oxygen ज्योट रहा है, यह क्या होगा, oxidation, और O2 से hydrogen ज्योटा है, यानि, oxygen ज्योटा होगा तरी, तो addition of hydrogen क्या होता है, reduction, बात समझ महीं, तो यह कुल topic होगे है, तुमारा redox reaction क में हम लोगे identify करते हैं, कि किसी भी reaction में oxygen हो रहा है, कि reduction हो रहा है, और कैसे होता है, जब दोनों मिला देते हैं Oxidation, को तब ही इसको क्या कहते हैं जरूरी जान ना क्वारेशन में कुण कौन सी चीज़े होती है और इस्टार्ट्जेशन को क्या कहते हैं लिए